Hello my dear students of class tenth, आज हम हिंदी का इस वीडियो में आपको काव्यखंड बता रहे हैं। काव्यखंड में आपके सिर्फ और सिर्फ तिमाही परीक्षा में तीन अध्याय आने हैं, पद, राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद और आत्मकथ्य। पद नामक जो आपका चैप्टर है काव्यखंड का या पद्यखंड का, ये सूरदास जी द्वारा रचित भ्रमर गीत से लिया गया है। ठीक है, तो आपको अच्छे से इसको याद रखना है। सो इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं जो हम आपको बताएंगे, वही क्वेश्चंस आपको 99% कल के पेपर में देखने को मिलने वाले हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, जो हम इसमें बता रहे हैं वो तो आपको करके ही जाना है। ये देखो 2022 और 24 में आया हुआ क्वेश्चन है, उद्धव के व्यवहार की तुलना किन किन से की गई है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आपको ये याद करके ही जाना है कि गोपियों ने उद्धव के व्यवहार की तुलना कमल के पत्ते व तेल की गागर से की है। जैसे कमल के पत्ते पानी में और तेल का गागर तेल में डूबे रहते हैं, किंतु उन पर पानी की बूंद भी नहीं टिक पाती है, वैसे ही उद्धव श्री कृष्ण के पास रहकर भी उनके प्रेम से अछूते रहे। ठीक है, यही कहकर के वो व्यंग भी करती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी हो जाएगा कि गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग्य निहित है। ठीक है, तो उद्धव श्री कृष्ण के पास रहते हुए भी उनसे प्रेम नहीं कर सके, इसलिए गोपियों को भी भाग्यहीन लगते हैं। यही व्यंग्य भाग्यवान कहने में व्यक्त है। विपरीत लक्षण से भाग्यवान का अर्थ भाग्यहीन ही है। ठीक है माय डियर स्टूडेंट्स, तो आपको अच्छे से करना है। अच्छा, ये वाला इंपॉर्टेंट है, मर्यादा ना लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा ना रहने की बात की जा रही है। तो यहाँ पे आपको समझना है कि प्रेम की मर्यादा है कि प्रेम के बदले प्रेम किया जाना चाहिए, किंतु श्री कृष्ण गोपियों में प्रेम भाव जगाकर स्वयं मथुरा चले गए। वहां से उन्होंने जिन उद्धव को भेजा उन्होंने योग का संदेश दिया, कृष्ण के लौटने या उन्हें याद करने की बात ही नहीं की। इससे स्पष्ट है कि श्री कृष्ण ने प्रेम की मर्यादा का पालन नहीं किया, उसी को मर्यादा ना लही कहा गया है। इस पद में आया है ना कि मर्यादा ना लही। सो माय डियर स्टूडेंट्स, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मर्यादा ना लही वाला। यहाँ पे एक और है क्वेश्चन जो कि वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है, वो ये है कि गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए। तो आपको पता होना चाहिए ये आंसर कि गोपियों के अनुसार राजा का धर्म प्रजा के हित का पूरा ध्यान रखना होना चाहिए, प्रजा को किसी प्रकार से नहीं सताया जाना चाहिए, राजा का दायित्व तो प्रजा की भलाई का ध्यान रखना है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आगे हम देख लेते हैं, पढ़ना सारे क्वेश्चन हैं, बट जो हमने आपको तीन बता दिए हैं इस चैप्टर से, वो तीन तो आपको करके ही जाना है। अगला चैप्टर जो हमारा है राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद, जो कि श्री रामचरितमानस के बालकांड से उद्धृत किया गया है। इसके रचयिता या कवि कहें तो गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। ठीक है, ये प्रश्न 2023 में आया था और ये प्रश्न पुनः तिमाही परीक्षा, छमाही परीक्षा और वार्षिक परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रश्न है कि परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूट जाने के लिए कौन-कौन से तर्क दिए। उन्होंने कहा था ना, ठीक है, कि मैंने तो छोटे में बहुत सारे धनुष टूटे हैं कि छुअत छुअत टूट ठीक है, मतलब छूने से ही टूट गया है। <coughs> रघुपति हु ना दोसु, ऐसा लिखा है, उस चौपाई आई हुई है कि छुअत टूट रघुपति हु ना दोसु। ठीक है, तो ये चौपाई तो यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे हमें क्वेश्चन लिख देना है, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष टूट जाने के लिए निम्नांकित तर्क दिए। कौन कौन से दिए? नंबर एक, राम का धनुष के टूटने में कोई दोष नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उन्होंने जैसे ही इसे छुआ वैसे ही टूट गया, पुराना धनुष था। राम ने इस धनुष को नया समझा था, किंतु यह पुराना था, जर्जर था, इसलिए टूट गया। लक्ष्मण जी ऐसी बातें कर रहे हैं। ठीक है, लक्ष्मण ने कहा कि बचपन में हमने ऐसे अनेक धनुहियां तोड़ी थी, तब तो आप नाराज नहीं हुए थे। इस धनुष के टूटने से कोई लाभ या हानि नहीं है, इसलिए इस पर नाराज होने की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसे हम अपनी भाषा में भी ये चार पॉइंट लिख सकते हैं my dear students. दो दो नंबर के क्वेश्चंस आने हैं आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर छह या सात से शुरू होंगे दो दो नंबर के, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सात से। तो अब यहाँ पे हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमें देखने को मिलता है, तो ये क्वेश्चन है कि लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या-क्या विशेषताएं बताई। ये लक्ष्मण द्वारा वीर योद्धा के संबंध में बताई गई दो विशेषताएं। तो हमें इतनी पांच विशेषताएं वैसे भी नहीं करना है, हमें कोई दो विशेषताएं ही करना है, क्योंकि दो नंबर का ही क्वेश्चन आना है। तो वीर कभी अपनी वीरता का, अच्छा सर दो से ज्यादा लिख देंगे तो ज्यादा लिख दोगे अच्छी बात है, लेकिन कम नहीं लिखना है दो से, ठीक है, चार लिख दो, तीन लिख दो, पांच लिख दो, चल जाएगा, बट दो से कम नहीं। वीर जो होते हैं वो कभी अपनी वीरता का वर्णन नहीं करते। वीर योद्धा युद्ध स्थल में अपनी वीरता का प्रमाण देते हैं, ना कि मुंह से बखान करते हैं। ठीक है, वीर योद्धा विनम्र, धैर्यवान और गंभीर होते हैं। वीर कभी भी अपने ऊपर अभिमान नहीं करते। वीरों में दूसरे के प्रति आदर और सम्मान का भाव होता है। तो my dear student, जो भी दो पॉइंट आपको इजी लगे, चार लगे तो चार कर लो, लेकिन ये आना ही है, इस टाइप से आप याद करो। ठीक है, तो my dear students ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे यहाँ इस चैप्टर के। अब हम देख लेते हैं हमारा जो आत्मकथ्य जयशंकर प्रसाद जी की रचना है, इसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे my dear students important question है कि कवि आत्मकथा लिखने से क्यों बचना चाहते हैं? क्योंकि उनका दिल टूट गया है, हृदय आघात हुआ है उनको। ठीक है, मतलब कवि जयशंकर प्रसाद के मित्रों ने उनसे आत्मकथा लिखने को कहा, परंतु वे राजी नहीं हुए। राजी क्यों नहीं हुए? उनके अनुसार उनका जीवन कैसा है? साधारण रहा है, उन्होंने कोई महान कार्य नहीं किया है जिसका उल्लेख आत्मकथा में किया जाए। उनका जीवन दुखों और आघातों से पूर्ण रहा है, इसलिए आत्मकथा लिखकर भी उन दुखों को याद नहीं करना चाहते। वो सोच रहे हैं कि मैं आत्मकथा लिखेंगे, क्योंकि आत्मकथा खुद पे आधारित होती है, जो लिखने वाला होता है वो खुद के जीवन के बारे में लिखता है, तो उनका जीवन साधारण रहा है, दुखों से भरा हुआ रहा है। अब जब वो आत्मकथा लिखने को बैठेंगे तो उनको वापस पूरे जीवन में जाना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, तो वो उन दुखों को याद करके और दुखी नहीं होना चाहते हैं my dear students. इसलिए उन्होंने इस आत्मकथ्य, जो कि एक्चुअल में आत्मकथा का ही एक काव्य खंड है, काव्य रूप है, इसमें वो बात कही है, ठीक है। तो my dear students, ये चौथा वाला जो है, ये वाला important, very most important question है, ये हमने आप पिछले साल भी इंपॉर्टेंट बताया था और ये 2024 में आया था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्मृति को पाथेय बनाने से कवि का क्या आशय है। स्मृति को पाथेय मतलब स्मृति याददाश्त, पाथेय मतलब सहारा या उस पर आधारित उसको याद करके ही हम आगे चीजों को कर लें तो वो पाथेय कहलाता है। तो स्मृति को पाथेय बनाने से कवि का क्या आशय है? तो कवि प्रसाद जी, प्रसाद जी मतलब जयशंकर प्रसाद जी के दुख भरे जीवन में कुछ स्मृतियां ऐसी रही हैं जो उन्हें प्रेरणा, ऊर्जा तथा जीवंतता प्रदान करती रहीं। वे स्मृतियां उनकी अपनी संपत्ति रही हैं, वे उन्हें उजागर नहीं करना चाहते हैं। जो प्रिय के साथ मधुर रातें व्यतीत हुई, जिनमें उन्होंने खिलखिलाकर हंसते हुए वार्तालाप किया, वह उन्हें आज भी याद है, ठीक है। ऐसी यादें ही उनके भावी जीवन की पाथेय सहारा हैं। पाथेय मतलब पथ प्रदर्शक, जो उनको रास्ता दिखाएंगी, उनसे प्रेरणा लेकर के वो आगे बढ़ेंगे। वो अपने दुखों को याद नहीं करना चाहते हैं, वो जो उन्होंने अपने प्रिय के साथ जो पल बिताए हैं उन सुखी पलों को याद करके उनको सहारा बनाकर आगे बढ़ना चाहते हैं, उन्हीं के सहारे अपना जीवन पथ सरस बनाना चाहते हैं। सो my dear students, ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने इस चैप्टर से बताए हैं, आपको इसको अच्छे से करना है और पढ़ना है, समझना है, ठीक है। ये दो क्वेश्चन बाकी के लिए सारे पढ़ लेना है क्योंकि कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इससे संबंधित काव्यखंड से संबंधित क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप, तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी आपको आना चाहिए my dear students, ठीक है ना। जब आप ऑब्जेक्टिव करेंगे तभी तो आपके नंबर फुल में फुल आने के चांस रहेंगे। तो यहाँ है उद्धव ने गोपियों को क्या संदेश दिया, तो यहाँ योग साधना का संदेश उद्धव जी देते हैं। सो my dear students, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा योग साधना का। उद्धव जी गोपियों का मन चुरा ले गए थे, तो गोपियों का मन कौन चुरा ले गया था? श्री कृष्ण चुरा ले गए थे। उद्धव किसके मित्र थे? तो श्री कृष्ण के मित्र थे, ठीक है। आगे हम देख लेते हैं सीता के विवाह। अब ये राम-लक्ष्मण-परशुराम संवाद से क्वेश्चन है। सीता के विवाह की स्वयंवर में शर्त रखी गई थी, तो शिव धनुष को तोड़ने की शर्त रखी गई थी। शिव धनुष के टूटने पर कौन क्रोधित हो गए? तो परशुराम जी क्रोधित हो गए। परशुराम ने किसकी भुजाएं काटी थी? तो सहस्त्रबाहु की भुजाएं काटी थी। आत्मकथ्य के कवि कौन है? तो जयशंकर प्रसाद हैं। आपको हर चैप्टर के नाम, उनके कवि का नाम आपको अच्छे से याद होना चाहिए my dear student. प्रवंचना का शाब्दिक अर्थ, तो प्रवंचना का शाब्दिक अर्थ क्या है my dear student, आपको पता होना चाहिए कि प्रवंचना मतलब धोखाधड़ी होता है, याद रखना है। कंथा, कंथा कहते हैं तो गुदड़ी को कंथा कहते हैं। फागुन माह में कौन सी ऋतु आती है? तो फागुन माह में आती है आपकी बसंत ऋतु। तो ये 10 आपको ऑब्जेक्टिव करना है, ज्यादा नहीं करना है, क्योंकि अपन को अभी सिलेबस के अकॉर्डिंग फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आत्मकथ्य तक के ही क्वेश्चन आंसर, संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या कैसे करें उसके लिए हमने अलग से वीडियो ग्रुप में शेयर की है। जो भी स्टूडेंट्स हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं वो इस नंबर पे एसएमएस करें seven five zero double nine two nine two eight two. इस पर एसएमएस करें, अपना नाम, अपना एड्रेस और अपनी क्लास लिखें, तो हम आपको, यदि आप क्लास नाइन्थ के हैं तो नाइन्थ में, टेंथ के ही होंगे आप, क्योंकि ये वीडियो टेंथ की ही चल रही है, ठीक है, तो क्लास टेंथ में आपको ऐड कर देंगे। तो my dear students, अब हम गद्य खंड के क्वेश्चंस के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल इजाजत चाहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।